हेलो गाइस, इस वाले वीडियो में हम लोग Vita3k emulator में ये सारे के सारे गेम्स टेस्ट करने वाले हैं एंड मैं तुम लोग को दिखाऊंगा हर गेम्स का जो performance है on P S Vita emulator का जो लेटेस्ट वर्जन है उसमें कैसा है। ओके, और ये वाले एमुलेटर का मैं तुम लोग को बेस्ट सेटअप गाइड भी दिखा दूंगा अभी, और कौन सा सेटिंग्स किसके लिए यूज़ हो रहा है, मतलब अभी लेटेस्ट वर्जन वाला ये वीटा एमुलेटर है और लेटेस्ट वर्जन वाला जो ड्राइवर है वो भी हमने यहाँ पे डाल रखा है। अगर तुम लोग को चाहिए लेटेस्ट वर्जन वाला driver as you can see, जैसे कि अभी इस टाइम तो ये वाला चल रहा है, अगर तुम लोग देख रहे होगे वर्जन तो उस टाइम तो लेटेस्ट लेटेस्ट भी ड्राइवर आते रहते हैं। तो मैं इन सब का ना वीडियो बनाते रहता हूँ, डिस्क्रिप्शन में अगर तुम लोग को चाहिए तो मिल जाएगा। ओके गाइज, तो वो ले लेना यहाँ से। तो बाकी जो मेरा सेटिंग्स है, रेंडरर कंसिस्टेंसी, मैंने ये सब स्टैंडर्ड कर रखा है, स्क्रीन फिल्टरिंग बिलियनर है। बाकी इंटरनल रिजोल्यूशन हम लोग यहाँ पे टू एक्स में करके ये सब गेम्स ट्राई करेंगे कि भाई ये सब गेम्स कैसा चलता है, ठीक है। और अगर तुम लोग का थोड़ा सा स्लो सिस्टम है या तो डिवाइस है तो तुम लोग थोड़ा रिजोल्यूशन को लो कर लेना, ओके। और उसके बाद जो यहाँ पे सेटिंग्स है कुछ मेरे जैसा कर लेना, ठीक है गाइज। यहाँ पे अभी जैसे लेटेस्ट वर्जन आया है एमुलेटर, तो हम लोग को सबको पता है कि ये वाला एमुलेटर थोड़ा ज़्यादा performance मांगता है हम लोग के डिवाइस में, ओके। और अगर तुम लोग वैसे performance में डबल बफर करोगे तो मतलब तुम लोग का डबल सीपीयू यूज़ है, ओके गाइस। तो वहाँ पे वही चीज़ है। बाकी ये चीज़ तभी अनेबल रखना जब तुम लोग को लगे कि तुम्हारा जो मोबाइल है उसको हैंडल कर देगा। टू एक्स का सीपीयू रिक्वायरमेंट होगा उसके बाद, ठीक है, अभी फ़िलहाल के लिए। और अगर डबल बफर तुम लोग ऑफ़ कर दोगे, क्योंकि ये performance वाला भी वीडियो, तो अगर तुम लोग उसको ऑफ़ कर दोगे तो तुम लोग को ट्वेंटी परसेंट एक्स्ट्रा स्पीड मिल जाएगा, ओके गाइज। लेकिन कभी कभार क्या होता है जो उससे ना गेम रुक रुक के चलता है, ठीक है। अगर डबल बफर कर दोगे तो उससे सीपीयू तो ज़्यादा यूज़ होगा, लेकिन जो गेम है ना वो भाई बीच में रुकेगा नहीं, गेम चलता रहेगा, ओके। थोड़ा एफपीएस का मिलेगा लेकिन गेम चलता रहेगा, और जो बीच बीच में स्टटर होता है ना वो भी नहीं होगा। पहला गेम हमने ट्राई किया था यहाँ पे Assassin's Creed, तो भाई तुम लोग ने देख लिया वो गेम हम लोग का चला नहीं। और उसके बाद हम लोग चलाते हैं यहाँ पे Borderlands 2। गाइस प्लीज़ इतना मेहनत करके मैंने ये वाला वीडियो बनाया भाई, कई सारे गेम्स हमने देखे इस वाले में। प्लीज़ लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, ओके। और यहाँ पे हम लोग ने चलाया उसके बाद Borderlands 2, जो कि हम लोग का वीटा एमुलेटर में 60 एफ पी एस का गेम है। कि मेरे को लगा नहीं कि भाई गेम में कहीं कुछ प्रॉब्लम था, गेम कट रहा था। बाकी गेम तो परफेक्ट चल रहा है यहाँ पे, जो तुम लोग देख ही सकते हो, 60 आउट ऑफ 60 एफ पी एस आ रहा है। थोड़ा आगे आके जैसे कि एनिमी आता है तो एनिमी के लोड से जो हमारा एफ पी एस है वो लूज़ हो जाता है, ओके गाइस। तो जैसे कि मैंने यहाँ पे टू एक्स के अप स्केल में चला था ये सब गेम। अगर तुम लोग को लगता है कि तुम्हारा सी पी यू नहीं उठा सकता तो तुम वन एक्स के अप स्केल में चला के डबल बफर बंद कर देना, ओके। उसके बाद सोचते हैं कि भाई क्या Call of Duty Black Ops हमारे Vita3k emulator में चलेगा, तो मैंने इसको भी टेस्ट किया। यहाँ पे क्या होता है गेम चल जाता है, ठीक है, अंदर गेम चलता रहता है, लेकिन यहाँ पे तुम लोग देख सकते हो, ठीक है, सारा जो मामला है अंदर ब्लैक स्क्रीन में आके ये अभी भी रुक जाता है। बाकी स्टोरी मोड भी हमने खेला है तो स्टोरी मोड में वही चीज़ होता है, ब्लैक स्क्रीन में आके मामला रुक जाता है।
और वहीं पे फिर बार बार रिट्राई होता रहेगा। यहाँ पे देखो, यहाँ पे थोड़ा सा दिखाया था ग्राफिकल, फिर भी ग्राफिकल इश्यू यहाँ पे इतना ज़्यादा है जो कि बाद में यहाँ पे चलो guys Duke Nukem three D try करते हैं। ये गेम चलता है नहीं चलता हमारे में, ये गेम भी बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग है। अपने टाइम में हमने ये भी गेम खेला तो, लेकिन उस टाइम रिमास्टर्ड वर्जन नहीं आया था, तो बीस चालीस एम बी का था। अभी तो ये पाँच सौ एम बी का हो गया है। और गेम ये तुम लोग खेलोगे ना तो थोड़ा देखने में ना थोड़ा अजीब लग रहा होगा, लेकिन इसको एक बार ट्राई करोगे ना तो बहुत बढ़िया गेम है ये, इंटरेस्टिंग गेम है। ये भी अपने टाइम पे गेम हिट पॉपुलर रह चुका है गेम, जो कि बाद में पोर्ट हुआ था वीटा के लिए कि हम लोग भी इसको एंजॉय कर सके, जिसके बाद वीटा का है। तो चाहो तो ये वाला गेम खेल सकते हो, कम्प्लीटली प्ले वाला सिक्सटी एफ पी एस का गेम है और शूटिंग टाइप का गेम है। ओके, ग्राफिक्स को एक साइड रखना और जो गेम का जो इफ़ेक्ट है ना उसको एक साइड रखना, उसमें जो एलियंस आते हैं उसको एक साइड रखना, तब वो सब देख के खेलना, तब वो गेम तुम लोग को इंटरेस्टिंग लगेगा। ओके, उसके बाद आ जाता है हम लोग का यहाँ पे जो मैंने ट्राई किया था गॉड ऑफ वॉर का सीरीज़, और इस वाले सीरीज़ में गॉड ऑफ वॉर वन मिलता है हम लोग को, गॉड ऑफ वॉर टू मिलता है। ये मैंने लेटेस्ट वर्जन में ट्राई किया। After settings okay two X का अप स्केल है और बाकी सब सेटिंग तो मैंने तुम लोग को दिखा दिया। तो पहले टाइम में जो गेम है ना वो क्रैश हो गया था, लेकिन जो सेकंड टाइम है वो गेम हम लोग का चल रहा है। और सेकंड टाइम में हम लोग को थोड़ा सा गेम के अंदर है वो, अभी तो देखो जैसे कि सही दिख रहा था, जैसे गेम स्टार्ट हुआ वैसे सही दिख रहा था कट सीन के अंदर जैसे जैसे हम लोग आए, लेकिन फिर अचानक से यहाँ पे लैग और ग्लिच, लैग तो नहीं लेकिन जो ग्राफिकल इशू है ना हम लोग को ऐसा लग रहा था हम आईफोन में खेल रहे हैं ये गेम, तो ऐसा कुछ हम लोग का ग्राफिकल इश्यू आने लग गया। और बाद में अगर तुम लोग इसको ओपन जी एल में करोगे ना, ये अभी हम लोग वल्कन में चला रहे हैं, अगर ओपन जी एल में चलाओगे तो ग्राफिकल ग्लिच फिक्स हो जाता है। ओके, लेकिन अगर तुम लोग के पास इधर एस एक्स टू है ही तो तुम लोग वीटा थ्री के में क्यों ही ट्राई करोगे ये गेम, अगर है तो फिर भी टेस्ट कर सकते हो। ओके, उसके बाद में हम लोग का आता है यहाँ पे जे स्टार्स। ओके, तो जे स्टार्स तो यहाँ पे तुम लोग को दिख रहा है ना प्लेबल है, जे स्टार यहाँ पे दिखाता है प्लेबल है, लेकिन जैसे ही हम लोग प्ले करते हैं ना इसको, ये वाला गाइस गेम जो है प्लेबल हो जाएगा। ओके, मे बी अगर तुम ओल्डर वर्जन यूज़ करोगे ना, क्योंकि मैं लेटेस्ट वर्जन यूज़ कर रहा हूँ और यहाँ पे हम लोगों को ग्राफिकल ग्लिच है। ओके, ओल्डर वर्जन यूज़ करोगे विद सपोर्टेड ड्राइवर तो ये गेम ऑलरेडी प्लेबल है, कई सारे बंदे इसको खेल भी रखे। वो गेम में क्या है कि हम लोग को ड्रैगन बॉल जी वाले भी कैरेक्टर एक ही गेम में मिल जाएंगे, नरूटो भी एक ही गेम में, उसी में सब फाइट करेंगे। लकी मैन तुम लोग देखते होगे पहले कार्टून, सारे के सारे उसी गेम में एक ही गेम में मिल जाएंगे तुम लोग को, तो उसको फाइट कराओ तुम लोग को मज़ा आएगा, गेम भी इंटरेस्टिंग। उसके बाद हमने
Little Big Planet प्ले किया है और Little Big Planet मेरे को लग रहा था कि भाई ये गेम चल जाएगा, लेकिन ये गेम भी अपना इसने भी दिखा दिया और ये भी <laughs> गेम नहीं चला हम लोग को। दो चार बार मैंने स्टार्ट करके चलाया भी, मैं भी फिर भी वो वर्क नहीं किया, वाइट स्क्रीन का वाइट स्क्रीन ही आ गया। और मैंने वहाँ पे ग्राफिक ड्राइवर भी काफ़ी सारा चेंज किया था, फिर भी वो नहीं चल रहा था। ओके, बात किया जाए मेटल स्लग का, तो मेटल स्लग यहाँ पे हम लोग खेल पाएंगे ऑन vita emulator में।
ये गेम हम लोग खेलते थे ना प्ले स्टेशन वन में, प्ले स्टेशन टू में, तो उस टाइम थर्टी एफ पी एस का हुआ करता था, लेकिन वीटा में ना तुम लोग को ये गेम बहुत ज़्यादा स्मूथ लगेगा। थर्टी एफ पी एस से ये इंटरपोलाइज करके उसको वो कर गया है सिक्सटी एफ पी एस। ओके, तो यहाँ पे सिक्सटी एफ पी एस का गेम है यहाँ पे, और गेम बहुत ज़्यादा स्मूथनेस तुम लोग को लगेगा। उसके बाद हमने यहाँ पे ट्राई किया है Mortal Kombat, अपना favourite game on Vita three के एमुलेटर। तो ये गेम तो ऑलरेडी प्लेबल ही है। बाकी यहाँ पे नया चीज़ क्या था कि पहले था ना एक फायर इफ़ेक्ट और स्पेशल इफ़ेक्ट गेम का ग्राफिक्स वो सब आता नहीं था, अब आता है, अब सब चीज़ आता है। ओके, बस तुम लोग का जो डिवाइस है ना, डिवाइस पावरफुल मांग रहा है अब। ओके, पहले तो लो एंड वाला था, अगर ओल्डर वर्जन यूज़ करोगे तुम वीटा का तो उसको लो एंड में भी वो काम चला देगा लो एंड डिवाइस में, लेकिन लेटेस्ट वर्जन यूज़ करोगे विद स्पेशल इफेक्ट्स आ गया, ग्राफिकल इतना ज़्यादा यहाँ पे चेंजेस हुआ है हम लोग को, तो वही है, ज़्यादा ग्राफिक्स माँगता है, ज़्यादा सीपीयू माँगता है, तो ज़्यादा ज़्यादा performance में इफ़ेक्ट पड़ जाता है। और उसके बाद यहाँ पे है MotoGP19। तो MotoGP19 तो मेरे को लगा कि चल जाएगा, लेकिन ये भाई आके इन्फिनाइट लोडिंग में ये ख़त्म हो गया। कम से कम मैं पंद्रह बीस मिनट यहाँ पे लोडिंग में वेट किया, लेकिन भाई जो गेम है वो लोडिंग से आगे ही नहीं बढ़ रहा। मतलब यहाँ पे ये देखो, ये स्टार्ट कर दिया, उसके बाद please wait please wait please, भाई पंद्रह बीस मिनट यहाँ पे लग गया गेम में। और गाइस इस वाले वीडियो को बनाने में बहुत ज़्यादा मेहनत लगा, प्लीज़ लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दे। बाकी बात किया जाए यहाँ पे नया गेम यहाँ पे प्लेबल हो गया ऑल स्टार जिसका तुम बोलते हो, और सब काफ़ी सारे बंदे इसका वेट कर रहे थे। इस वाले गेम में क्या है कि सारे गेम्स के कैरेक्टर तुम लोगों को यहाँ पे गॉड ऑफ वॉर का क्रेटोस मिल जाएगा, और भी है हम लोगों को एक आता था ना डेविल मे क्राई, उसका भी कैरेक्टर यहाँ पे घुसा रखा है इस वाले गेम में, और भी कई सारे कैरेक्टर घुसा रखे हैं। बाकी ये तुम लोग खेले रैचेट एंड क्लैंक, उसका भी कैरेक्टर यहाँ पे तुम लोग को मिल जाएगा। और उसके बाद हम लोग ने यहाँ पे ट्राई किया रेजिडेंट एविल रेवोल्यूशन, ठीक है, इसमें भी मैंने कई सारा ग्राफिक्स चेंज किया है, और बंदे तो बोल रहे हैं कि भाई ये गेम प्लेबल है, और मेरे अनुसार से प्लेबल होना ही चाहिए, लेकिन यहाँ पे गेम स्टार्ट करते ही क्रैश हो रहा है, गेम स्टार्ट करते ही क्रैश हो रहा है। और उसके बाद यहाँ पे हम लोग ने ट्राई किया है Ridge Racer, तो Ridge Racer तो प्ले किया था हमने, और ये गेम ऑनलाइन निकला, तो इसको कोई फ़ायदा नहीं यहाँ पे रन करने का हुआ। लेकिन अगर तुम लोग ये सोच रहे हो कि ये गेम ऑफलाइन है, गेम ही ऑफलाइन नहीं है, ओके, ये गेम ऑनलाइन है। उसके बाद यहाँ पे आता है हम लोगों का सबसे last and last and last Uncharted. तो Uncharted कैसे चलता है यहाँ पे, अभी तो फ़िलहाल के लिए मेरे ख्याल से बहुत ज़्यादा इंप्रूवमेंट हो गया है Uncharted में। Uncharted बढ़िया है, Uncharted का गेम तुम लोग खेलोगे तो इसका गेम प्ले इंटरेस्टिंग है। बस जो कोशिश करना कि यहाँ पे सामने है ना ओवरले, कंट्रोल का ओवरले आ जाएगा तो तुम्हारा जो शुरुआत का गेम है ना तुम खेल नहीं पाओगे, तो कंट्रोल का ओवरले हटाना पड़ेगा तुम लोग को, उसको हटा के साइड कर देना, फिर जो गेम है दोबारा से स्टार्ट करना, फिर प्लेबल रहेगा यहाँ पे, ठीक है। ये देखो अभी प्लेबल है, बाकी तुम लोग ना वो ट्यूटोरियल मेनू से ही आगे नहीं जा पाओगे, ये टच स्क्रीन का एमुलेटर है। तो आई होप जो वीडियो है गाइस तुम लोग को पसंद आया, प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। हैव अ नाइस डे, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, tata, see you.